नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में सुपरटेट और लेखपाल भर्ती के लिए विज्ञान के टॉप थर्टी प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, यह आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है केवल उन्हीं को इस वीडियो में देखेंगे, तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर भी आप लोग कमेंट में बताइए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, पर्ण प्रतान पाया जाता है। पर्ण प्रतान किसमें पाया जाता है? मटर, सरसों, नीम, मक्का। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, पर्ण प्रतान जो है यह मटर में पाया जाता है। पर्ण प्रतान क्या होता है? पर्ण प्रतान में दोस्तों पत्तियां जो होती हैं वह रूपांतरित होकर लंबी, पतली और तारनुमा कुंडलित रचना में बदल जाती हैं, जैसे कि मटर। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, वे पौधे जो मरुस्थल में उगते हैं कहे जाते हैं, क्या कहे जाते हैं? जीरोफाइट, एपीफाइट, हाइड्रोफाइट या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, वे पौधे जो मरुस्थल में उगते हैं उन्हें जीरोफाइट कहा जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपका ए ऑप्शन सही है। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, एपीफाइट किसे कहते हैं? एपीफाइट दोस्तों जो पौधों की सतह पर बढ़ते हैं या उगते हैं, और ये आमतौर पर दोस्तों समशीतोष्ण क्षेत्रों में पाए जाते हैं एपीफाइट। हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? हाइड्रोफाइट ऐसे पौधे दोस्तों जो पानी में रहते हैं, जैसे कि तालाब, नदियां और झीलों में पाए जाते हैं, उन्हें हाइड्रोफाइट कहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपका ए ऑप्शन सही है, जीरोफाइट। नेक्स्ट प्रश्न है, जड़ों के प्रकार हैं। ऑप्शन आपके सामने है मूसला जड़, अपस्थानिक जड़, दोनों या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, जड़ें दो प्रकार की होती हैं, एक मूसला जड़ और एक अपस्थानिक जड़। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, दोनों। पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती है जड़ द्वारा, तनों द्वारा, स्टोमेटा द्वारा या सभी द्वारा। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया स्टोमेटा या पर्णरंध्र द्वारा होती है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, पौधों की पत्तियों द्वारा जल का वाष्प के रूप में निकलना कहलाता है। यहाँ पर दोस्तों वाष्प रहेगा, इसको ध्यान रखिएगा, रसारोहण, वाष्पोत्सर्जन, जल संचयन या कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, पौधों की पत्तियों द्वारा जल का वाष्प के रूप में निकलना वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, टच मी not कहते हैं, किसे कहते हैं? नागफनी को, गुलाब को या छुई मुई या सभी को। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, टच मी not छुई मुई के पौधे को कहते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपका सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, नारियल तथा कमल में कौन सा प्रकीर्णन होता है? वायु प्रकीर्णन, जल प्रकीर्णन, जंतुओं द्वारा प्रकीर्णन या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, नारियल तथा कमल में जल प्रकीर्णन होता है। याद रखिएगा, जल प्रकीर्णन होता है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है।
मानव शरीर में पाई जाने वाली पाचक ग्रंथियां हैं। ऑप्शन आपके सामने है यकृत, अग्न्याशय, लार ग्रंथि, सभी। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मानव शरीर में पाई जाने वाली पाचक ग्रंथियां यकृत भी है, अग्न्याशय भी है, लार ग्रंथि भी है, इसलिए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा डी ऑप्शन सभी। इंसुलिन हार्मोन जो अग्न्याशय से निकलता है, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है आपको यह बताना है। पीलिया, कैंसर, टीबी, मधुमेह। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, इंसुलिन हार्मोन की कमी से मधुमेह नामक रोग होता है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। मानव शरीर में सबसे बड़ी पाचक ग्रंथि है। ऑप्शन है यकृत, अग्न्याशय, लार ग्रंथि, मधुमेह। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मानव शरीर में सबसे बड़ी पाचक ग्रंथि यकृत है। यहाँ पर दोस्तों आपका ए ऑप्शन सही है। पित्त रस का निर्माण करता है। ऑप्शन आपके सामने है पित्ताशय, यकृत, हृदय, बड़ी आंत। यहाँ पर आपको बताना है पित्तरस का निर्माण कहाँ होता है। तो सही जवाब क्या है? सही जवाब है दोस्तों पित्तरस का निर्माण यकृत में होता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यकृत में इसका निर्माण होता है और पित्ताशय में यह एकत्रित होता रहता है। तो दोनों चीज आप लोग याद रखिएगा। यह दोस्तों पाचन में सहायक होता है। पित्तरस जो है यह पाचन में सहायक होता है। मानव दांतों के प्रकार हैं। ऑप्शन है कृंतक, रदनक, प्रचवर्ण तथा चवर्ण या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मानव दांतों के प्रकार में ये सभी आते हैं। कृंतक भी आता है, रदनक भी आता है, चवर्ण भी आता है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सभी। दांतों की कठोरता किसके कारण होती है? कैल्शियम, इनेमल, आयरन, कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, दांतों की कठोरता इनेमल के कारण होती है। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। इनेमल दोस्तों दांत को कवर करने वाला एक बाहरी आवरण होता है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है। अग्न्याशय की लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं किसका स्रावण करती हैं? इंसुलिन, पित्तरस, अग्न्याशयी रस या सभी। किसका स्रावण करती हैं आपको यह बताना है। देखिए दोस्तों, अग्न्याशय की लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं इंसुलिन का स्रावण करती हैं। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। इंसुलिन क्या है? इंसुलिन दोस्तों एक प्रकार का हार्मोन है जिसका निर्माण अग्न्याशय में होता है और यह दोस्तों रक्त शर्करा को ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अपेंडिक्स कृमि रूप परिशेषिका क्या है? ऑप्शन है अवशेषी अंग, समरूप अंग, समजात अंग या सभी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, अपेंडिक्स एक अवशेषी अंग है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। यह दोस्तों बड़ी आंत का भाग है, इसमें सेलुलोज का पाचन होता है। निम्न में से कौन सा रोग विटामिन की कमी से होता है? अपूर्णता रोग, कैंसर, टीबी, कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, अपूर्णता रोग जो है यह विटामिन की कमी से होने वाला रोग है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। विटामिन के खोजकर्ता हैं। ऑप्शन है फंक, हॉपकिंस, लूनिन या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, विटामिन के खोजकर्ता फंक हैं। फंक ने दोस्तों 1912 में विटामिन की खोज की थी।
विटामिन शब्द का प्रथम प्रयोग किसने किया? ऑप्शन है फंक, हॉपकिंस, लूनिन या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, विटामिन शब्द का प्रथम प्रयोग फंक ने किया था, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। निम्न में से कौन सा रोग पॉलिश किए हुए चावल को खाने से होता है? यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, बेरी बेरी नामक रोग पॉलिश किए हुए चावल को खाने से होता है। बेरी बेरी नामक रोग दोस्तों किस विटामिन की कमी से होता है? तो ध्यान रखिएगा, विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। निम्न में कौन जल में घुलनशील विटामिन है? ऑप्शन आपके सामने है vitamin A B, vitamin B C, vitamin A D E K या कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, जल में घुलनशील विटामिन विटामिन बी और सी है। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। विटामिन बी और विटामिन सी ये जल में घुलनशील विटामिन है, इसे ध्यान रखिएगा। और विटामिन ए डी ई के जो है यह वसा में घुलनशील है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में कौन सा वसा में घुलनशील विटामिन है? ऑप्शन है vitamin A D E K, vitamin B C, vitamin D K या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, वसा में घुलनशील विटामिन ए डी ई के, ये चारों विटामिन वसा में घुलनशील हैं, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। स्कर्वी रोग की पहचान है। ऑप्शन है मसूड़ों से रक्तस्राव, हाथ का फूलना, रुधिर क्षीणता या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, स्कर्वी रोग की पहचान है मसूड़ों से रक्तस्राव होना। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। स्कर्वी रोग दोस्तों किस विटामिन की कमी से होता है? तो याद रखिएगा, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है। मेरेस्मस तथा क्वाशिरकोर रोग किसकी कमी से होता है? विटामिन, प्रोटीन, लिपिड या कोई नहीं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मेरेस्मस और क्वाशिरकोर रोग ये सभी प्रोटीन की कमी से होते हैं, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है। रक्तदाब मापा जाता है। ऑप्शन आपके सामने है स्फेरोमीटर, एनिमोमीटर, एमीटर या स्फिग्नोमैनोमीटर। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, रक्तदाब यह स्फिग्नोमैनोमीटर से मापा जाता है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही है। किस रक्त समूह को सर्वदाता कहते हैं? ऑप्शन है ए, बी, ए बी या ओ। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, रक्त समूह ओ को सर्वदाता कहा जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपका डी ऑप्शन सही है। किस रक्त समूह को सर्वग्राही कहते हैं? ऑप्शन आपके सामने है ए बी, ए बी या ओ। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, रक्त समूह ए बी को सर्वग्राही कहते हैं। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। ओ को दोस्तों सर्वदाता कहते हैं और ए बी को सर्वग्राही कहते हैं। मनुष्य के शरीर में पसलियों की संख्या कितनी जोड़ी है? ऑप्शन है बारह, दस, चौदह या बीस। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मनुष्य के शरीर में पसलियों की संख्या बारह जोड़ी है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। कुल संख्या पूछा जाए तो कुल संख्या चौबीस है, जोड़ियों में पूछा जाए तो बारह जोड़ी होता है।
मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां हैं? ऑप्शन है 28, 30, 32 या 40। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मनुष्य की खोपड़ी में कुल 28 अस्थियां हैं। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। इनमें दोस्तों आठ अस्थियां जो हैं वह मस्तिष्क के चारों ओर का मस्तिष्क खोल बनाती हैं, जिसे कपाल कहा जाता है। और चौदह हड्डियां जो होती हैं वह चेहरे का कंकाल बनाती हैं और शेष छह हड्डियां जो होती हैं वह मध्य कर्णों में कर्ण अस्थियां होती हैं। तो इस प्रकार से कुल अट्ठाईस अस्थियां होती हैं। हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। ऑप्शन है स्टेपीज, फीमर, फिबुला या टिबिया। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज है। स्टेपीज हड्डी दोस्तों सबसे छोटी और हल्की होती है। यह दोस्तों कान में पाई जाती है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है स्टेपीज, फीमर, फिबुला या टिबिया। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर हड्डी है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है। फीमर हड्डी दोस्तों यह जांघ की हड्डी है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। इस प्रकार से दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। यह वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। ये सभी प्रश्न दोस्तों आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।